Hello Students, Student आज की जो हमारी वीडियो है वो है Chromosomes, DNA and Genes और ये Nucleotide तो चलें वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं तो स्टार्टिंग में मैं आपको बताती जाओं के ये क्या है? ये एक हमारे पास जो है ये क्या है? एक सेल है इसको हम कहते हैं सेल, ठीक है, सेल है और ये जो सेल का दर्मियानी हिस्सा होता है, इसको हम क्या कहते हैं, कि ये क्या होता है, ये हमारे पास न्यूकलेस है, ठीक है, ये क्या है, ये जो गोल सापको नजर आ रहा है, ये क्या है न्यूकलेस, तो चलें इस न्यूकलेस को हम क्या करते लेते हैं कि इसको उठा कर हम बाहर ले कि आ जोते हैं इसको हमने यहां इस न्यूकलिस को उठा कर हम ले आई यहां पर तो यहां पर न्यूकलिस यह हमारे पर सब न्यूकलिस बाहर आ चुका हुआ यह कहा है हमारा यह न्यूकलिस ठीक है तो nucleus यह समझाने के लिए आपको cell में से nucleus को बाहर लेकर आई हूँ कि अब इसको तफसील से समझेंगे तो यहाँ पर जब nucleus को हम बाहर ले आते हैं तो यहाँ हम देखते है nucleus के अंदर क्या है यह कुछ दागे नमासी चीज़े हैं ठीक है यह जो nucleus के अंदर जो दागे नमासी चीज़े होती हैं इनको हम क्या कहते हैं इनको हम कहते हैं chromosome यह बिल्कूल ऐसे दागे की shape के होते हैं और इनको हम क्या कहते हैं यह होते हैं chromosome तो यहाँ पर मैं आपको बताती जाओं कि अब अगर हम एक इसमें से यह एक chromosome को ऐसे करते हैं कि एक chromosome को जब हम बाहर निकालते हैं तो यह हमें कुछ इस टाइब का नजर आता है ठीक है यह हमें इस टाइप का नजर आएगा एक क्रोमोसोम ठीक है तो यह कहते हैं इसके अंदर यह देखो यह कुछ इस तरीके का हर क्रोमोसोम के अंदर ऐसा स्ट्रक्चर बना होता है इसको क्या हम कहते हैं कॉलिंग ठीक है इसको हम कहते हैं कॉलिंग अब यहां पर यह बढ़ा करके दिखा दिया आपको कि यह क्रोमोसोम के अंदर यह देखें कि इस तरीके की इसमें कॉलिंग होई होती है अब ये पुरा जो है इसके अंदर क्कुरमसोंस है और इसके अंदर इस तरीके की ये कॉलिंग हुई हुई है पूरा फिल फिल हुआ है ये भरा हुआ हुआ है तो अब आप को मैं बताती हूं कि तो यह ठीने जो है यह एक इनमें से हम इसको एक को शिरफ निकाल लेते हैं ठीक है तो यह कुछ इस तरीके का दागा होगा लेकिन यह सिंगल नहीं होगा यह इस तरीके का दो डागों में डिवाइड हुआ जागा होगा तो यह जो होता है यह जो इसको क्या हम बोलते हैं इसी के अंदर क्या होता है इस जो यह एक क्रोमोसोम्स है यह जो धागा इसके अंदर ही क्या होता है डी आने क्या होता है सेफ होता है ठीक है तो और यह जो ऐसे ब्लॉक से बनाए हैं यह देखें एक एक दो तीन चार पांच ब्लॉक है तो ये क्या होते हैं ये जीन्स होते हैं ठीक है तो जीन्स क्या होते हैं कि जिसमें माँ और बाप की दोनों अबिल्टी आती है ठीक है तो ये क्या होते हैं इनको क्या बोलते हैं जीन्स बोलते हैं ठीक है अब ये देखें कि यहां पर जो है ये जो धागा है इसके के ये जगा जगा ऐसे एक bundle सा नजर आए का और इसके अंदर ऐसे छोटे-छोटे से बॉल्स होंगे तो यह क्या होता है डियंडे यने फ्लस प्रोटेन हैस्ट्राइन प्रोटेन बिसका नाम है ठीक है और फिर यह जो है क्रोमोसुम से के अंदर यह पूतनी होता है यह네 पूटीन के ये ब्लॉग से बने होते हैं अब बात आ जाती है कि ये जो ये धागा है सिरफ देखने में सिंपल लग रहा होता है लेकिन इसके साइट पर ये निकलाइड होते हैं ये जो हते हैं ये रेकें ये जो धागा है इसके अपर ये पूरे कुछ फासले पर इसके अपर पर ये बने होती हैं इसमें कहता हूं यह निकलाइड होता है इसमें इसके अंदर जो यह अमल है इसको हम क्या कहते हैं कॉलिं कहते हैं तीक है जैसे के यहां पर तो यह एक पूरा जो है क्रोमोसोम्स डी एने की वीडियो थी जो मैंने का यह आप से शेयर करूं कि आपको यह बताना बहुत जरूरी होती है अब कुछ थोड़ा सा मैं आपको इसके बारे में जीन्स के बारे में बता दूँ यह मैंने एक छोटा सा शेयर नोट लिखा कि जो पूरी बाड़ी में जो है न यह खसूसियाद जो है बच्चे में जो है यह माबाप की सारी खसूसियाद इसके अंदर इस जीन्स में पाई जाती है और यह एक यूएसबी भी कहलाती है पूरी बाड़ी की और हर इनसान के अंदर जो जीन्स हैं वो एक मेमरी कार्ड का काम दे रहा होता है ठीक है यनि कि इसके अंदर सारा डेटा क्या होता है सेफ होता है हमारी बाड़ी का मतलब हमारी सारी अदात खाना पीना उठना बैटना हर चीज़ तो स्टुडेंट आज की वीडियो जो है यह आप लोगों के लिए काफी इन्फरमेटिव ही है क्योंकि यह मैं आपके साथ काफी स्टुडेंट्स का यह प्रॉब्लम आ रहा था क हमें क्रोमसोम के बारे में बताएं कि यह क्या होते हैं डियने कहा होता है और जीन्स कहा होते हैं तो यह आज आप लोगों के लिए एक वीडियो थी यह किनन आपको पसंद आई होगी आप इसको देखें और जो है मेरे चानल को भी सब्सक्राइब किजिए और इसको शियर कर दियर के ठकी शुन